वजीर राजनाथ सिंह ने कहा है कि नेशनल सिक्योरिटी उनकी प्रायोरिटी में शामिल है जब लेकिन जम्मू एंड कश्मीर की पी में पीडीपी और बीजेपी की सरकार उनकी प्रायोरिटी नहीं बल्कि नेशनल सिक्योरिटी उनकी प्रायोरिटी। हमारे साथ Sanjay Nirupam है कांग्रेस के सेक्रेटरी। सर, कैसे देखते हैं इस पूरे बयान को? एक से एक नया नया मामला सामने आ रहा है जम्मू कश्मीर में, जिस तरीके से लगातार वहाँ के मुख्य मुख्यमंत्री का बयान आता है और उसके बाद बीजेपी की वहाँ पर अलायंस है। अब राजनाथ सिंह ने कहा, कहते हैं कि नेशनल सिक्योरिटी उनकी प्रायोरिटी है और जम्मू कश्मीर की जो इत्तेहादी सरकार है उनकी जम्मू कश्मीर में वो नहीं है उनकी प्रायोरिटी।
नहीं, गृह मंत्री साहब ने कोई नई बात नहीं कही है। भारत की सुरक्षा हमारे लिए सबसे बड़ी प्राथमिकता होनी चाहिए, टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए। इस बात से तो कोई इनकार ही नहीं कर सकता। लेकिन कथनी और करनी में फर्क दिख रहा है। अभी ऐसा दिख रहा है कि किसी तरह से हर राज्य में यह सरकार बनाने के लिए बेचैन है और सरकार बनाने के बाद सरकार चलाने के लिए उनके सहयोगी दल कुछ भी कर ले उसको माफ कर देते हैं। मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब जो हमारे जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने जिस तरीके से एक मिलिटेंट को, एक आतंकवादी को छोड़ा है, रिहा किया है, उसके ऊपर प्रधानमंत्री का और गृह मंत्री का यह कहना है कि उनको जानकारी नहीं है, ये बड़ा हास्यास्पद लगता है। इस पर हंसी आ रही है मुझे।
नहीं,
और अगर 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 कंट्री की सिक्योरिटी टॉप प्रायोरिटी पे है तो अभी तक वो गठबंधन तोड़ देना चाहिए था, अभी तक तो सरकार से उनको निकल जाना चाहिए था, क्योंकि मुफ्ती साहब ने एक पूरी लंबी फहरिस्त तैयार कर रखी है ऐसे आतंकवादियों को छोड़ने की।
लेकिन प्रधानमंत्री ने कल साफ किया था, पार्लियामेंट में भी उन्होंने साफ कहा था कि उन्हें देशभक्ति सीखने सिखाने की ज़रूरत नहीं, जो कि विपक्ष पे उन्होंने कहा था।
भाई, जो बीजेपी और आरएसएस के लोग अपनी शाखाओं में तिरंगे की जगह भगवे को सलाम करते हैं, जो तिरंगे को सलाम नहीं करते, वो देशभक्ति की बात कर रहे हैं।
तो क्या लगता है जिस तरीके से अभी पूरी फहरिस्त एक तैयार है, सरकार ने तैयार कर रखी है, 800 लोगों की फहरिस्त है, वो अलगाववादी नेता है, अलहदा पसंद नेता है, वो आतंकवादी हैं, तो अगर ऐसा होता है तो कांग्रेस का क्या कदम होगा, क्या स्टेप होगा?
कांग्रेस की डिमांड होगी कि सरकार से उनको बाहर निकलना पड़ेगा और मुफ्ती मोहम्मद सईद की सरकार को इतना आजादी नहीं देनी पड़ेगी, नहीं देनी चाहिए इतनी आजादी, क्योंकि जो आतंकवादी है, जो गुनाहगार है, वो गुनाहगार है, चाहे वो कोई भी हो, चाहे कश्मीर में हो या मुंबई में हो। और अगर किसी ने गुनाह किया है तो कानूनन उसको या तो रिहा करिए या उसको सजा दीजिए, लेकिन आप अपने राजनीतिक और सियासी दृष्टिकोण से फैसला नहीं कर सकते किसी के बारे में।
बहुत बहुत शुक्रिया। इस तरह कांग्रेस का साफ कहना है कि अगर किसी को रिहा करना है तो उसे इंसाफ दिया जाना चाहिए, कानूनी तौर पे दिया जाना चाहिए, सिर्फ सियासी फ़ायदे के लिए कोई भी कदम नहीं उठाना चाहिए।
हेलो,
कैमरा पर्सन सतीश के साथ अंसर Munsif TV दिल्ली।
बीस एक लोग हैं उनका।